हमारे साथ केंद्रीय मंत्री एवं राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष पशुपति पारस जी हैं। सर, अभी हाल में आपके गाड़ी पर पथराव हुआ था, आपको काले झंडे दिखाए गए थे, उसके पहले भी इस तरह का मामला हो चुका है, तो कौन लग रहा है इसके पीछे, कौन किसका हाथ लग रहा है?
देखिए, ये सब असामाजिक तत्वों का हाथ है और उसके पीछे किसी न किसी पॉलिटिकल पार्टी के लोगों का हाथ है। और परसों जो घटना घटी, बाबा साहब चौहरमल चौहरमल जयंती में जो घटना घटी, उसमें विधिवत प्लानिंग के तहत जिन लोगों की ज़मीन घसक गया, राजनीति में कोई ज़मीन नहीं है, उन लोगों के द्वारा इस तरह की घटनाएँ घटाने का वो श्रेय उसको मिला है, जो बहुत ही दुखद है और जानलेवा हमला उसके द्वारा हुआ। और मैंने प्रशासन को नाम दिया है कि किसने किसने किसके द्वारा इस घटना में किसकी साजिश थी, और उसमें आप देख लीजिए कि मंच पर कौन लोग बैठा हुआ था। मंच पर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के गुट का लोग, अमर आज़ाद, संजय रविदास, जो उसका सिक्योरिटी है रामजतन पासवान, उसका जो सिक्योरिटी है श्याम सिंह, ये सभी के सभी लोग वहाँ मंच पर थे। और चिराग पासवान की जब मीटिंग समाप्त हो गई, मीटिंग में उसने मेरे खिलाफ में बयान दिया और ये बाहर से मंगाया हुआ गुंडा था, जो जनरली वो था गया का, वो नवादा का था और मसौढ़ी का था। वो गुंडा लोगों को इसने असामाजिक तत्व को पैसे दे करके और दारू पिला करके, तो पुलिस ने भी एक्सेप्ट किया है, जो लोग हमारी ड्यूटी में थे, सिविल एसडीओ, ग्रामीण एसपी, इन लोगों ने भी एक्सेप्ट किया कि सब के सब गुंडे लोग थे, इन लोगों के द्वारा करा करके और काला झंडा दिखाया गया। लेकिन जो लोकल ये, ये बाबा चौहरमल जयंती का जो सभी लोग थे वहाँ, व्यवस्थापक लोग और ग्रामीणों के द्वारा काफ़ी इसका विरोध हुआ। हमारे आने के बाद उन लोगों ने उसके साथ में काफ़ी काफ़ी विरोध किया, भद्दी भद्दी बात उन लोगों को वहाँ से भगाया। तो इस तरह की घटना जो बार बार, इसके पहले भी जब हाजीपुर में जा रहा था तो वहाँ घटना घटी थी। आज से कुछ दिन पहले साई हॉस्पिटल में प्रिंस राज की माँ हॉस्पिटलाइज थी, तो उसमें लोक जनशक्ति पार्टी पासवान जी के ग्रुप का जो है छात्र का जो प्रदेश अध्यक्ष है, उसका नाम है प्रिंस, उसका भी नाम प्रिंस पासवान है, उसके द्वारा बारह बजे रात में दारू पी करके वहाँ हंगामा करना। इसलिए बार बार ज़मीन घसकते देख करके ये लोग पागलपन हो गया, पागल की स्थिति में हो गया। और ये लोग, क्योंकि जनता ने इसको नकार दिया। आप देखिए होइएगा कि जब से पार्टी अलग हुई है तो दो बिहार में उपचुनाव हुआ, कुशेश्वर स्थान और तारापुर, दोनों जगह उसकी हार हो गई। और कुशेश्वर स्थान की हार हुई तो वो तो माना जा सकता है। तारापुर जमुई लोकसभा क्षेत्र का एक अंग है, एक विधानसभा क्षेत्र है, और वहाँ लोकसभा के चुनाव में 2019 में जो लोकसभा का चुनाव हुआ था उसमें नब्बे हज़ार वोट मिला था चिराग पासवान, और जब उपचुनाव हुआ तो उसमें उसको मात्र बावन सौ वोट मिला, उसके कैंडिडेट की जमानत जब्त हो गई। फिर वो यहाँ से चला गया कहाँ, उत्तर प्रदेश चुनाव लड़ा तो वहाँ नोटा से भी हार गया। बंगाल में चुनाव, मैं आपको बता रहा हूँ, बंगाल में जाकर चुनाव लड़ा, वहाँ भी नोटा से हार गया। तो इस ढंग से जहाँ जहाँ कहीं भी चुनाव लड़ता है वो सब जगह उसकी हार हो रही है, बुरी तरह हार हो रही है। अब बिहार, अब बिहार में आइए, अभी दो चौबीस है विधान परिषद का चुनाव हुआ, तो यदि तुम पासवान का लीडर हो तो तुम्हारे उम्मीदवार को औरंगाबाद में उन्नीस वोट क्यों आया? जबकि औरंगाबाद में, औरंगाबाद का जो क्षेत्र है विधान परिषद का क्षेत्र, वहाँ ग्यारह सौ पासवान वोटर है और इसका जिला पर, इसका जिलाध्यक्ष है, वहाँ से चुनाव जो लड़ा है वो जिलाध्यक्ष है, क्या नाम है पता नहीं, इसके जिलाध्यक्ष अनूप ठाकुर, अनूप ठाकुर है जिलाध्यक्ष है इसका, उसको इसने चुनाव लड़ाया और उसको मात्र उन्नीस वोट आया। इसने भाजपा के खिलाफ में छेदी पासवान सांसद उनके बेटा को चुनाव लड़ाया तो उसको सत्तर या बहत्तर वोट आया। तो छः जगह बिहार में विधान परिषद का चुनाव लड़ाया और छठों जगह दो अंक नहीं पूरा किया। तो अब उस व्यक्ति का जमीन घसक चुका है, अब अपने वो नया जमीन का तलाश कर रहा है। अब चिराग में तो तेल खत है नहीं, खत्म हो गया, अब दूसरे के लालटेन का तेल लेकर के वो चाहता है कि हम रोशनी जलावें। तो वो बिहार की जनता इतनी बेवकूफ़ नहीं है, बिहार की जनता बहुत होशियार है और समय और परिस्थिति को आंकड़ा बिहार की जनता के पास में आकलन है। और जब समय आएगा तो आप देख लीजिएगा कि जो असामाजिक तत्व के सहारे जो व्यक्ति राजनीति करने वाला है उसकी राजनीति 2024 के लोकसभा के चुनाव में बिल्कुल ही समाप्त हो जाएगा।
पारस सर, क्या आपको लगता है कि चिराग पासवान आपकी हत्या भी करा सकते हैं?
मोकामा का जो, मोकामा की जो घटना है ये तो निश्चित रूप से साबित करता है कि उसने हत्या कराने की साजिश की।
आखिरी सवाल, क्या आप केंद्र सरकार से और नीतीश जी से मांग करें कि जब आप बिहार में रहें तो आपको और ज़्यादा सिक्योरिटी मिले और जब आप दिल्ली में रहें तब भी आपकी सिक्योरिटी बढ़ाई जाए?
हाँ, निश्चित रूप से मैं मांग भी करता हूँ, मैं पत्र भी लिखूंगा, माननीय मुख्यमंत्री जी को भी मैं पत्र लिखूंगा और भारत सरकार के माननीय होम मिनिस्टर को भी मैं पत्र लिखूंगा कि इस तरह के जो असामाजिक तत्व है जो नहीं होना चाहिए, इसी तरह असामाजिक तत्व पर लगाम लगना चाहिए और इसकी जांच होनी चाहिए। मोकामा की घटना उस तरह जांच होकर के जो एफ आई आर दर्ज हुआ है उसमें जो नेम्ड एफ I R जिन लोगों पर हुआ है उन लोगों को कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
तो पारस ने साफ तौर से कहा है कि उनकी सुरक्षा बढ़ाई जाए और ये भी कह रहे हैं कि जिस तरह से मोकामा में घटना घटी है इससे लग रहा है कि चिराग इनकी हत्या करा सकते हैं, ये आरोप लगा रहे हैं पारस। कैमरा पर्सन शैलेश के साथ शशांक कुमार, एबीपी न्यूज़, पटना।